Hello friends, welcome to Unacademy. मैं हूं Priya Verma, MPPSC 2017 rank 4, और इस lesson में मैं आपको बताने वाली हूं कि ऐसे के कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसको आपको तैयारी करके रखना चाहिए। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं।
देखिए, आपका जो हिंदी का निबंध लेखन है, हिंदी निबंध लेखन का मतलब यहाँ पर ये है कि आपको जो निबंध लिखना है वो हिंदी में लिखना है, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो चाहे ही हिंदी मीडियम के हो, आपको हिंदी में ही लिखना है। ठीक है, जो पहला निबंध आएगा वो आपका 1000 वर्ड्स का रहेगा। 1000 वर्ड्स में आप कम से कम 12 से 13 पेज आप कॉपी के लिखिए। ठीक है, जैसे आप 100 वर्ड्स में हम एक पेज का आंसर लिखते हैं, 300 वर्ड्स में हम 3 पेज का आंसर लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर 1000 वर्ड्स में आप कम से कम 12 से 13 पेज लिखेंगे तो ही बहुत अच्छे मार्क्स आपको मिलने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, तो पहला जो ऐसे रहेगा आपका वो रहेगा 1000 वर्ड्स का और उसमें जो मार्क्स मिलेंगे आपको वो रहेंगे 50। तो हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि 50 में से कम से कम हमको 35 टू 40 मार्क्स आ जाएं। ठीक, द्वितीय निबंध मतलब जो सेकंड आपका जो ऐसे रहेगा उसमें आपको 250 वर्ड्स लिखने हैं। 250 अगर हम ऐसे आंसर वाइज देखें तो 250 वर्ड्स मतलब टू एंड हाफ पेज होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप कम से कम साढ़े तीन से चार पेज का लिखें। ये वाला जो निबंध है कम से कम 4 पेज आप लिखिए इसमें। थर्ड जो ऐसे रहता है वो भी आपका 250 वर्ड्स का होता है, तो यह भी आप कम से कम 4 पेज का लिखें। अगर आपको लगता है कि आप 4 पेज नहीं लिख पा रहे हैं तो फिर आप उसको 3 कर सकते हैं, लेकिन 3 पेज में उतना ज़्यादा इफेक्टिव ऐसे नहीं लगेगा, फिर वो आंसर फॉर्म में लगेगा। तो बेटर है कि हम साढ़े तीन से 4 पेज तक का अपना ये निबंध का जो आंसर है वो कंप्लीट करें। तो इसमें देखिए आपको सिर्फ 2 घंटे मिलते हैं। ठीक है, तो 2 घंटे में से आप डिवाइड कर सकते हैं कि 1 घंटा तो आपने जो 1000 वर्ड्स वाला है वो लिख लिया और उसके बाद 1 घंटे में आपने ये वाला लिख लिया। ठीक है, यहाँ पर मैंने देखिए आपके लिए कुछ जो, अ, ये हैं ये निकाल के रखा है जो पिछली बार पूछे गए हैं। ठीक है, तो ये वाले जो क्वेश्चन हैं देखिए आप इसमें ये समझ सकते हैं इसके थ्रू कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, किस टाइप के जो टॉपिक है निबंध में पूछे जा सकते हैं, जैसे कि लोकतंत्र में मीडिया की भूमिका। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और आप तैयार करके रखिए। और देखिए mppsc में अधिकतर जो ट्रेंड यही रहा है कि रिपीटेशन बहुत होता है, तो जितने भी अभी तक पूछे गए हैं 14 से लेकर 17 तक, वो तो एटलीस्ट आप सारे टॉपिक्स तैयार करके रखिए।
तो पहला यहाँ पे है लोकतंत्र में मीडिया की भूमिका, सेकंड है भारत में प्राकृतिक आपदाएं। तो यहाँ पर सिर्फ प्राकृतिक पूछा है, लेकिन आप सभी प्रकार की आपदाएं उसके कारण निवारण तैयार करके रखें। हिंदी भाषा का वैश्विक परिदृश्य, वैश्विक रूप से हिंदी भाषा किस तरह फल फूल रही है वो चीज़ आपसे यहाँ पर पूछी है। देखिए ये, ये वाला जो टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पड़ता है उन बच्चों के लिए जिन्होंने हिंदी साहित्य कभी नहीं पढ़ा है, क्योंकि ये एक कोट दिया हुआ है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई। तो ये हम जैसे स्टूडेंट जिन्होंने हिंदी बहुत डिटेल में या डीप में कभी पढ़ी नहीं है उनके लिए ये टफ हो जाते हैं। तो इस टाइप के हम कभी भी तैयार नहीं कर पाएंगे, क्योंकि क्या पूछा है क्या पूछा जा सकता है हमें नहीं पता। तो इस टाइप का आप तैयार मत करिए, क्योंकि वहाँ पर ऑप्शन रहते हैं तो ऑप्शन में से हम कोई और कर सकते हैं। ठीक है, देखिए सेकंड, अब ये यहाँ पर आपको दिख रहा है कि 250 वर्ड्स में, लेकिन आप सभी लेसन, सभी जो ऐसे हैं वो आप लॉन्ग में ही 1000 वर्ड्स वाले ही तैयार करिए, और फिर 250 में अगर आता है तो आप उसको शॉर्ट कर ही देंगे। ठीक है, तो भारत की सांस्कृतिक विविधता में एकता, ये बहुत अच्छा टॉपिक है जिसमें आप अपनी थिंकिंग बता सकते हैं, भारत के प्रति अपना प्यार बता सकते हैं। तो इस टाइप के टॉपिक्स अगर हम लेते हैं और उसमें हम बहुत अच्छे से लिखते हैं तो 25 में से 20 मार्क्स देने में उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। ठीक है, बेरोजगारी की समस्या कारण एवं निवारण, इस टाइप के टॉपिक पे अगर हम लिखेंगे तो फिर वो आंसर फॉर्मेट में लगता है कि क्या कारण है क्या निवारण है। तो देखिए ऐसे आप वही टॉपिक चूज कीजिए जिसमें आप अपनी थिंकिंग लेवल बता सके सामने वाले को कि हम कैसा सोचते हैं, क्योंकि एक ऐसे ही होता है जिसमें हम बता सकते हैं हमारी मन की बात। ठीक है, पर्यावरण की समस्या कारण एवं निवारण, तो पर्यावरण जलवायु परिवर्तन इससे संबंधित जो क्वेश्चंस आते हैं तो वो वाले टॉपिक्स भी आप तैयार करके रखिए। स्वस्थ रहने के विविध माध्यम, तो ये तो बहुत ही इजी है और इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं, बहुत सारे प्रकार है स्वस्थ रहने के, तो वो आप आंसर फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है भारत के प्रमुख पर्यटन स्थल। पूरे भारत के जितने भी प्रमुख पर्यटन स्थल हैं उनके बारे में आपको बताना है यहाँ पर, और सिर्फ आपको मैंने जैसा बताया कि तीन से चार पेज में लिखना है, तो तीन चार पेज बहुत आसानी इसमें कंप्लीट हो सकते हैं। विज्ञान के अधुनातन उपलब्धियां, विज्ञान में अभी तक कौन कौन सी उपलब्धियां हासिल की है। ठीक है, अब इसमें सिर्फ देखिए सिर्फ भारत का ही नहीं पूछा है तो आपको पूरा ओवरऑल बताना है। स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान बहुत ज़्यादा चल रहा है अभी, और एमपी में तो सबसे ज़्यादा क्रेज है क्योंकि इंदौर फर्स्ट नंबर पर आया हुआ है। तो और अभी भी अभी आई नहीं है रैंकिंग क्या है, लेकिन अभी भी चांसेस है इंदौर के फिर से आने के, तो ये स्वच्छ भारत अभियान पूछा जा सकता है। ठीक है, भारतीय नारी तब और अब, भारतीय नारी के ऊपर तो आप सबसे पहली फुर्सत में भारतीय नारी पर ही तैयार करिए क्योंकि तीन से चार बार रिपीट हुआ है।
ठीक है, नेक्स्ट मैंने आपके लिए डाला हुआ है एक और पेपर, उसमें आपसे पूछा है उच्च शिक्षा में बाजार मूल्य और जीवन मूल्य का द्वंद्व। उच्च शिक्षा में एक तो जो बाजार मूल्य होते हैं वो, क्योंकि हमसे मार्केट में अलग जो वैल्यूज है वो एक्सपेक्ट की जाती है, जबकि हमारे जीवन के मूल्य जो हैं वो अलग होते हैं, तो उसमें क्या द्वंद्व है वो हमें बताना है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं तो ही इसे चुनिए, क्योंकि आपको वन थाउजेंड वर्ड्स में लिखना है। राष्ट्रवाद और वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा, तो ये बहुत अच्छा टॉपिक है, जिसने बहुत अच्छे से हिंदी पढ़ा होगा और जिसने ये पढ़ा होगा तो ये बहुत अच्छे मार्क्स दिलवा सकते हैं इस टाइप के टॉपिक। गांधीवादी दृष्टिकोण, प्रगतिशील राजनीतिक चेतना, मानव मूल्य और साहित्य, मानव के मूल्य और उसको रिलेट करना है आपको साहित्य से। नेक्स्ट है निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर ढाई सौ शब्दों में। ढाई सौ शब्दों में देखिए अधिकतर ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको या तो आंसर फॉर्मेट में ही पूछा जाता है कि कारण निवारण बताइए, या फिर बहुत इजी से टॉपिक आते हैं। तो मेरे ख्याल से इस पर तैयारी पहले से करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम वहाँ पर लिख लेंगे। अगर आपने वन थाउजेंड वर्ड्स के लिए तैयार कर लिया तो इसके लिए आप ऑटोमेटिक तैयार हैं। तो बाल श्रम का पूछा है, नोटबंदी, क्योंकि उस समय नोटबंदी हुई थी तो उससे संबंधित तो आप एक बात ध्यान रखिए कि ये उस समय पूछा है तो अभी रिसेंट में जो कभी बहुत बड़ी घटना जो चल रही है, बैंकिंग घोटाले से संबंधित जो घटना अभी बहुत ज़्यादा चल रही है, तो उसके ऊपर भी आपसे पूछा जा सकता है। विकास का रास्ता गाँव से होकर जाता है, ठीक है, तो ये आपको प्रूव करना है कि कैसे जाता है। सिनेमा और साहित्य, नैतिक मूल्य और आज की शिक्षा। नैतिक मूल्य क्या है हमारे आज की शिक्षा में कैसी दी जा रही है, आज की शिक्षा में नैतिक मूल्य का समावेश है या नहीं है, ये सब यहाँ पर बताना है। समान आचार संहिता, आचार संहिता आप ethics के पेपर में पढ़ेंगे तो वो वहाँ पर आप जो आंसर पढ़ेंगे उसी से ये डील हो जाएगा। मीडिया और हिंदी का प्रसार, अगर आप देखें तो हिंदी वाला जो इसके पहले जो मैंने आपको पेपर बताया उसमें भी हिंदी का पूछा है और मीडिया वाला भी था उसमें टॉपिक, ठीक है, तो ये देखिए यहीं के यहीं फिर से रिपीट हुआ है। भारत की युवा शक्ति, युवा शक्ति के बारे में भी पूछा जा सकता है, अलग-अलग तरीकों से पूछा जा सकता है, ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही आएगा। युवा शक्ति को लेकर कोई और टॉपिक बना दिया तो वो पूछा जा सकता है कि आप ये बताइए कि भारतीय अर्थव्यवस्था को विकसित की ओर ले जाने में युवा शक्ति कैसे महत्वपूर्ण है, इस तरह से पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है, तो उसको उस तरीके से तैयार करिए उस टॉपिक को कि कैसे भी पूछा जाए तो उस तरीके से हम उसको वहाँ पर ढाल लें, ठीक। उसके बाद मैंने आपको यहाँ पर कुछ और ऐड किए हुए हैं जिसमें से कुछ तो रिपीट हो रहे हैं और कुछ एक्स्ट्रा है। तो आप देखिए, नारी सशक्तिकरण पे आप सबसे पहली फुर्सत में बनाएंगे।
राष्ट्र निर्माण में युवाओं की भूमिका, जैसा मैंने आपको बताया युवाओं से संबंधित कुछ भी आ सकता है, तो राष्ट्र निर्माण में क्या भूमिका निभा सकते हैं युवा, ठीक है। आतंकवाद पर पूछा जा सकता है, ठीक। जलवायु परिवर्तन पर बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, तो आप जलवायु परिवर्तन तैयार करिए। आधुनिक संस्कृति या फिर पाश्चात्य संस्कृति का हमारी भारतीय संस्कृति पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, तो वो चीज यहाँ पर कंप्लीट करनी है। भ्रष्टाचार की समस्या समाधान, ये बड़े में भी पूछा जा सकता है और छोटे में भी पूछा जा सकता है। तो छोटा तो आप ethics पढ़ेंगे उससे कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन अगर बड़े में आ गया, वन थाउजेंड में आ गया, तो फिर आप नहीं कर पाएंगे, तो इसको तैयार कर लीजिए। आपदा आपदा प्रबंधन, महात्मा गांधी की शिक्षा, इनकी फिलोसॉफी क्या क्या रही है वो पूछी जा सकती है। हिंदी भाषा का प्रसार, भारत एवं असहिष्णुता। अब देखिए यहाँ पर मैंने किसी भी चीज इसको क्लियर नहीं किया है कि यहाँ पे क्या, तो आप इसको बस तैयार करके रखिए कि अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है तो हमें कैसे करना है, ठीक है। फिर लोकतंत्र में मीडिया की भूमिका, सिर्फ लोकतंत्र के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर बताना है। भारतीय किसान का भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, स्पेशली मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा चल रहा है, किसानों से संबंधित आत्महत्या बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, तो वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। यहाँ पर वो सारी चीज़ें पूछी जा सकती है आपसे, तो वो तैयार करके रखिए। कौन कौन सी योजनाएं किसानों के लिए चलाई जा रही है वो भी तैयार करके रखिए। भारत के पर्यटन स्थल पूछे हैं, सेम यहाँ पर आपसे एमपी का पूछा जा सकता है कि एमपी में पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं। समाचार पत्रों का महत्व पूछा जा सकता है, नैतिक शिक्षा का महत्व, उदारीकरण और वैश्वीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण होने से हमें क्या लाभ मिला है, क्या नुकसान हो गए हैं उसके कारण, तो वो भी पूछने लायक क्वेश्चन है। वृद्ध जनों की समस्या, देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है क्योंकि आजकल जो वृद्ध हैं वो बच्चे जो हैं अपने जो माता पिता हैं उन्हें बोझ समझने लगे हैं, उन्हें वृद्धाश्रम में छोड़ आते हैं, उनके साथ गलत व्यवहार करते हैं, तो इसलिए ये जो टॉपिक है वो लगातार पूछा जा रहा है। योजनाएं, अब मैंने यहाँ लिखा है कि 25 मार्क्स का जो ऐसे है उसमें कोई सी भी योजना पूछी जा सकती है, तो आप देखिए योजना को सिक्स मार्क के अकॉर्डिंग ही तैयार करेंगे, लेकिन अगर फिर 25 मार्क्स में आ जाता है तो आप राइटिंग स्किल्स आप अपनी इतनी बढ़ाइए कि 25 में भी अगर आ जाए तो आप उस योजना को करने में सक्षम रहें। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में, विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में आपको भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में समझाना है। तो ये कुछ topics हैं जो कि मैंने पुराने पेपर्स देख करके और अपने कुछ एक्सपीरियंस से निकाले हैं जो कि पूछे जा सकते हैं। तो आप जो मैंने आपको पेपर वाइज बताया वो और ये ये आप तैयार कर लीजिए। तो इतना जब आप तैयार कर लेंगे तो फिर आप ऐसे लिखने के लिए सक्षम हो जाएंगे और आप कोई भी पूछ लें, अगर कोई भी टॉपिक दे दिया जाए आपको तो वो आप इजीली तैयार कर पाएंगे।